हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Online Study Zone में। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Bihar_si_mains Exams के लिए मैथ्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। फ्रेंड्स, आज के क्वेश्चंस में मैं रीजनिंग का इंक्लूड नहीं कर रखा हूं क्योंकि कल कुछ प्रॉब्लम्स हो गई थी जिस वजह से मैं क्वेश्चंस रेडी नहीं कर सका, लेकिन आज के लिए कुछ क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेकर आया हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चंस को आपको सीखना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो को शुरू करते हैं और जो भी क्वेश्चन मैं आपको बताऊँगा उस क्वेश्चन को आप अच्छे से समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड, फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्या कह रहा है कि A square plus B square equal to दिया गया दो के बराबर, C square plus D square बराबर वन। तो आपसे पूछा है कि इतना का वैल्यू क्या होगा। तो इसको कैसे करेंगे, सबसे पहले हम इसको खोल लेते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। ए माइनस बी का होल स्क्वायर तो करेंगे तो क्या होगा, ए स्क्वायर, ठीक है, प्लस में बी स्क्वायर और आपका माइनस में टू ए जो कि इस तरह से हो जाएगा, ठीक है। उस तरह से इस तरह से ए प्लस बी का होल स्क्वायर करेंगे तो ए स्क्वायर प्लस में ए आपका हो जाएगा बी स्क्वायर और प्लस में टू ए बी, ठीक है फ्रेंड्स। अगर मैं बोलूँ यहाँ से आप देखो two A B C D और two A B C D plus minus खत्म हो गया, आपके पास बचा क्या, ये बचेगा और आपके पास ये बचेगा। तो मैं बोलूँ कि ए स्क्वायर वालों को एक जगह लिख लो, तो मैं यहाँ से देखिए ए स्क्वायर कॉमन लेता हूँ, ए स्क्वायर मैं कॉमन लूँगा तो देखिए यहाँ से डी स्क्वायर ये हो जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। और उसके बाद अगर ए स्क्वायर यहाँ से कॉमन लेते हो तो प्लस में सी स्क्वायर ये हो जाता है, क्लियर। उसके बाद देखिए यहाँ पे बी स्क्वायर सी स्क्वायर है और यहाँ पे बी स्क्वायर डी स्क्वायर है, तो यहाँ से हम बी स्क्वायर कॉमन ले सकते हैं। जब बी स्क्वायर कॉमन लेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, सी स्क्वायर प्लस में डी स्क्वायर, क्लियर। इसमें भी कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ से देखिए दोनों में से हम ये कॉमन ले लेते हैं तो ये हमारा हो जाएगा सी स्क्वायर डी स्क्वायर एक तरफ और ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर। अब इन दोनों का वैल्यू दिया गया था, हम यहाँ पे पुट कर लेंगे, यानी कि C square plus D square की वैल्यू दी गई है वन और A square plus B square की वैल्यू टू। तो कह सकते हैं कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, दो के बराबर हो जाता है। काफ़ी अच्छा प्रश्न था, इस क्वेश्चन को आपको समझना थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्लियर। आगे बढ़ते हैं। सेकंड नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि एक नियमित बहुभुज के आंतरिक कोण का माप इसके बाहरी कोण के माप से एक सौ आठ डिग्री अधिक है, तो हमें बताना है कि इसमें कितनी भुजाएं हैं। तो काफ़ी अच्छा प्रश्न है फ्रेंड्स, इसके लिए आपको मैंने फॉर्मूला बताया हुआ है कि इस फॉर्मूले के थ्रू आप किस तरह से इसको करते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को कैसे हैंडल करना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे नियमित बहुभुज के आंतरिक कोणों का माप, यानी कि मैंने आपको क्या बताया कि आंतरिक कोण का माप क्या होता है। प्रत्येक आंतरिक कोण के माप के लिए मैंने आपको बताया एन माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी और बटा में एन हम करते हैं तो प्रत्येक निकल जाता है। कह रहा है फ्रेंड्स कि प्रत्येक आंतरिक जो कोण का माप है वो इसके बाह्य, ठीक है, यानी कि बाह्य अगर करते हैं तो एन माइनस टू इससे एक सौ आठ डिग्री अधिक है। यही तो क्वेश्चन कह रहा था, बस इसको सिंपल सा सॉल्व कर लेते हैं। अगर एक सौ अस्सी बटे एन को मैं कॉमन ले लेता हूँ तो देखिए क्या बचता है। एक सौ अस्सी बटे एन कॉमन लिया तो एन माइनस टू यहाँ पे बच गया और यहाँ पे आपका सिर्फ और सिर्फ माइनस में टू बचेगा, ठीक है। राइट साइड में एक सौ आठ हो जाता, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ से देखिए क्या करते हैं, एक सौ अस्सी बटे एन और यहाँ पे आपका एन माइनस फोर हो जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। राइट साइड में एक सौ आठ डिग्री। अब इसको कटाते हैं, देखिए कैसे कटेगा।
अट्ठारह से कटाते हैं, अट्ठारह दहिया एक सौ अस्सी और अट्ठारह जो कि अठारह छक्के होता है आपका एक सौ आठ। क्लियर, यहाँ से कोई दिक्कत नहीं होगा। आप क्रॉस में कर लेते तो दस एन माइनस में आपका चालीस हो जाता है और राइट साइड में क्रॉस में हुआ तो ये आपका छः एन के बराबर। इधर कर देते तो चार एन की वैल्यू चालीस के बराबर होती, इसलिए एन की वैल्यू हम कह सकते हैं कि दस के बराबर हो जाता है। यानी फ्रेंड्स यहाँ पे जो पूछा गया था कि भुजा की संख्या कितनी होगी वो दस के बराबर हो जाता। उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को ट्राई करते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहे हैं कि एक विक्रेता को साठ चीज़ें बेच करके पंद्रह चीज़ों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ मिलता है। यहाँ पे क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा, साठ चीज़ें बेच करके पंद्रह चीज़ों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ मिलता है। तो आपको बताना है कि उस विक्रेता का लाभ का प्रतिशत क्या होगा। इस क्वेश्चन को हैंडल करने के लिए सिंपल सा करना कुछ नहीं होता, बस आपको लाभ प्रतिशत निकालना है। तो ध्यान से देखिए क्या करते हैं, लाभ प्रतिशत। ठीक है फ्रेंड्स, क्वेश्चंस में अगर यहाँ पे दिया है कि बराबर लाभ मिलता है तो आपको करना क्या है, ऊपर में आपको छोटा वाला लिखना है, यानी कि फ्रेंड्स छोटा वाला जो विक्रय मूल्य उसको लिखिए। तो यहाँ पे छोटा वाला विक्रय मूल्य पंद्रह के बराबर होता और उसके बाद आपको नीचे क्या करना है कि घटाकर लिखना है। जब लाभ हो तो आप इसको घटाकर लिखेंगे साठ में से पंद्रह को घटाकर यानी कि पैंतालीस। ठीक है फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को आप बहुत सिंपल से कर सकते हैं। अब ये देखिए तीन बार में कटा, कह सकते हैं कि राइट आंसर जो होगा वो हंड्रेड बटे तीन यानी कि तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट उसको प्रॉफिट होगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर यही हो जाता है। इसमें कुछ भी नहीं करना है, बस जो भी क्वेश्चन में बोले अगर दोनों विक्रय मूल्य दिया गया हो यहाँ पे तो आपको छोटा वाला विक्रय मूल्य ऊपर लिखना होता है और नीचे वाले को दोनों में से घटा करके नीचे लिखिए और उसके बाद हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देना है। अगर क्वेश्चन में हानि रहता तो क्या करते हैं कि नीचे को दोनों को जोड़ करके लिखते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि क्वेश्चन सेम टू सेम यही रहता कि साठ चीज़ें बेच करके पंद्रह चीज़ों के विक्रय मूल्य के बराबर हानि मिलता है तो करते क्या, नीचे को हम ऊपर में पंद्रह लिखते हैं यानी कि घटाकर, और यानी कि सबसे छोटा वाला ऊपर लिखते हैं, नीचे हम लोग दोनों को ऐड करके लिखते हैं, साठ और पंद्रह पचहत्तर कर देते हैं, जो भी क्वेश्चन का राइट आंसर हो जा आ जाता। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि यदि राशि का छः सही एक बट्टा चार वर्षों बाद का साधारण ब्याज उस राशि का तीन बट्टा आठ हो जाता है तो दर प्रतिशत क्या होगा। देखिए क्वेश्चंस को कैसे करेंगे, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें कुछ करना ही नहीं है। आपको सिंपल सा ये पता होता है कि एस आई इक्वल टू क्या होता है, simple interest equal to P R T, यानी कि प्रिंसिपल गुने रेट गुने चूंकि टाइम बटे हंड्रेड। ये तो आपको नॉर्मली फार्मूला पता होगा। ठीक है फ्रेंड्स, बस इसी फार्मूले का यूज़ करके यहाँ पे क्वेश्चंस को करना होता है। क्वेश्चंस में देखिए क्या कह रहे हैं कि छः सही एक बट्टा चार वर्षों के बाद का साधारण ब्याज उस राशि का तीन बटा आठ हो जाता है। तो मैं मान लेता हूँ कि राशि जो तो पी थी और इसी राशि का तीन बटा आठ हो जाता है, यानी कि तीन बटा आठ हो जाता है चूँकि साधारण ब्याज कह सकते हैं, बराबर के इधर मैंने लिख दिया। और हमें रेट निकालना है तो रेट को मैं रेट ही लिखता हूँ और टाइम हमारे पास दिया गया छः सही एक बट्टे चार, यानी कह सकते हैं कि पच्चीस बट्टे चार। तो पच्चीस बट्टे चार तो लिखा, लेकिन हंड्रेड मैंने नीचे जो कि ये लिख दिया। क्लियर फ्रेंड्स, पच्चीस चौका सौ इसको कटा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। अब देखो यहाँ पे क्या करते हैं, थोड़ा सा पी से पी कटा लेते हैं, तीन बट्टे आठ लिख लीजिए, आर ऊपर में ज्यों का त्यों बचा, नीचे आपका सोलह बचा।
चार चौका सोलह, आठ दूना सोलह ये कटा, तो कह सकते हैं फ्रेंड्स कि आर का जो वैल्यू आया वो तीन दूने छः परसेंट राइट आंसर आ जाएगा। बताइए इस क्वेश्चन में कोई दिक्कत होता है? बिल्कुल नहीं, बस आपको लैंग्वेज को समझना होता है कि क्वेश्चन क्या कह रहा है, किस तरह से पूछा जा रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। देखिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ए बी से चालीस प्रतिशत अधिक कार्यकुशल है। यदि बी अकेला इसी कार्य को बयालीस दिन में कर सकता है तो ए अकेला उसी कार्य को कितने दिन में पूरा कर सकता है। काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन इसको बनाने का थोड़ा सा मैं आपको अलग से मेथड एक बताता हूँ इस क्वेश्चन को कैसे आप करोगे। चलिए मैं मान लेता हूँ ए और बी का जो रेशियो इस तरह से लिख लेता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे कह रहा है कि ए जो है वो बी से चालीस प्रतिशत अधिक कार्यकुशल है, यानी अगर ये एक सौ चालीस दिन में करता होगा तो ये इस कार्य को सौ दिन में करता होगा। सिंपल सा बात, बात में सिंपल सी लैंग्वेज में समझने की कोशिश कीजिए कि चालीस प्रतिशत कम है, यानी कि कहने का मतलब ये हुआ कि अगर ये एक सौ चालीस होगा तो ये सौ होगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब यहाँ पे इसको हम लोग सिंप्लीफाई कर लेते हैं, इसको हम बीस से कटाते हैं तो बीस सत्ते और बीस पंच। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसका इतना करने का मतलब ये हुआ कि ये कोई कार्य को देखिए कितना दिन में करता था, ये बयालीस दिन में करता, यानी कि छः से मल्टीप्लाई किया गया। तो सिंपल सा बात ये हुआ कि इसमें भी छः से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्लियर हो जाएगा कि ये कार्य को तीस दिन में कंप्लीट करेगा। ठीक है फ्रेंड्स, बस इस क्वेश्चन को इसी तरह से आप सॉल्व करिए, कोई दिक्कत नहीं होगा, बस थोड़ा सा आपको यहाँ पे समझना पड़ता है कि कैसे करना है। क्लियर फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यही दिया गया फ्रेंड्स कि x plus one by x की जो वैल्यू है वो रूट तीन के बराबर है। आपसे पूछा गया कि x के पावर अट्ठारह प्लस x के पावर बारह प्लस x के पावर छः प्लस वन का वैल्यू क्या होगा, कैसे सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले आप मैं ये लेता हूँ जो हमारे पास दिया गया उस कंडीशन को लेकर के चलते हैं। अब मैं बोलूँ कि दोनों तरफ आप क्यूब कर दो। ठीक है फ्रेंड्स, दोनों तरफ हम क्यूब करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, बोथ साइड क्यूबिंग। ठीक है फ्रेंड्स, बोथ साइडिंग में क्यूबिंग कर देता हूँ। अब यहाँ पे देखिए करने से क्या होगा, x plus one by x का बोथ साइड हम क्यूब करते हैं तो रूट थ्री और ये आपका क्यूब हो जाता है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। इसके बाद देखिए क्या करेंगे, a प्लस बी का होल क्यूब के फॉर्मूले पर तोड़ लेते हैं, यानी a cube plus b cube plus three a b. तो थ्री ए बी करेंगे तो ये काम खत्म और थ्री ए बी खत्म और इंटू ए प्लस बी, तो वापस इंटू ए प्लस बी में यही आ जाएगा। तो कुल मिलाकर हमारे पास ये बचेगा। क्लियर फ्रेंड्स, आप एक बार खुद से इसको करने की कोशिश कीजिएगा और इसको देखिए अगर इसको तोड़ते हो तो रूट तीन यानी कि ये आपका निकल जाएगा तीन रूट तीन। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे हमारा क्या निकलेगा, रूट थ्री बट्टे में एक वन बटे root three, sorry x cube plus one बटे एक्स क्यू, और राइट साइड में इसको भेजोगे तो ये कट के जीरो हो जाता है। यहाँ पे हमारा क्या निकलेगा, एक्स के पावर सिक्स प्लस वन, और आप इसको भेज दोगे उधर तो आपका जीरो के बराबर कह सकते हैं कि एक्स के पावर सिक्स की वैल्यू जो होगी वो माइनस वन के बराबर होगा। अब इतना करने के बाद हम कहाँ पे जाएंगे, अब देखिए जो क्वेश्चन हमसे पूछा गया था उस पर चलते हैं। तो इस क्वेश्चन को मैं यहाँ पे लाता हूँ। अब एक इसको आप इस फॉर्म में तोड़ सकते हैं, यानी कह सकते हैं कि x के पावर सिक्स के पावर थ्री कर सकते हैं, सेम टू सेम x के पावर सिक्स लिखकर और उसके होल पावर में हम टू लिख सकते हैं क्योंकि छः दूना बारह हो जाता है। यहाँ पर हम लोग वही करेंगे, ज्यों का त्यों छोड़ते हैं और यहाँ पे प्लस में वन, कोई दिक्कत नहीं फ्रेंड्स। जस्ट इसके बाद आप वैल्यू को पुट कर दो, माइनस वन यहाँ पे रखते हैं तो ये आपका माइनस थ्री, फिर माइनस वन रखते हैं और आपका स्क्वायर यहाँ पे, और यहाँ पे देखिए प्लस में था और माइनस में आपका ये हो गया प्लस में वन। तो यहाँ पे माइनस वन क्योंकि पावर में आपका अगर ऑड नंबर है तो माइनस आपका रहने पर माइनस ही हो जाता है, और यहाँ पे पावर में जो कि इवन नंबर यानी कि जो कि ये सम संख्या है तो आपका ये प्लस में हो जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे देखिए क्या होगा, ये प्लस में हो गया तो आपका वापस में प्लस हो जाता है, और यहाँ पे प्लस माइनस माइनस और ये प्लस, तो देखिए प्लस माइनस प्लस माइनस खत्म। को कह सकते हैं कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, जीरो के बराबर होगा। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि हम लोगों ने इस क्वेश्चन को कैसे किया हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और हाँ फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैंने इतने सारे क्वेश्चन लिया था, मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया कि कुछ प्रॉब्लम्स हो गई थी जिसकी वजह से मैं क्वेश्चंस को नहीं ले पाया हूँ, तो इसके लिए माफ़ी चाहूँगा। और आपके स्क्रीन पे क्वेश्चंस दिख रहा है फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर आप नीचे कमेंट्स में बताइए क्या होगा करेक्ट आंसर, और इस क्वेश्चंस को मैं अगले दिन सबसे पहले बनाऊँगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को सब चीज़ अच्छे से क्लियर हो गई होगी। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.